Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज हम आपके सामने लेके आए हैं यूनिट थर्ड चैप्टर नंबर सिक्स का लेक्चर नंबर सेकंड, जिसमें हम आपको पढ़ाएंगे Cauchy Fundamental Theorem और इसके ऊपर जितने भी क्वेश्चन है वो आपके आपके सामने लेके आएंगे। ये आपका Complex Integration का आपका टॉपिक है। तो स्टार्ट करते हैं Cauchy Fundamental Theorem और इसके क्वेश्चन। तो ये आपको बता देते हैं इसके अंदर हम आपको क्या पढ़ाएंगे लेक्चर नंबर सेकंड में। Cauchy Fundamental Theorem with proof, इसका स्टेटमेंट और प्रूफ दोनों पढ़ाएं पढ़ाएंगे और क्वेश्चन नंबर सेकंड, थर्ड और फोर्थ, ये आप सभी क्वेश्चन देखिएगा जिससे आपकी हर डाउट आपकी क्लियर हो जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं Cauchy Fundamental Theorem का स्टेटमेंट और इसके ऊपर जितने भी आपके इसका प्रूफ किस तरीके से किया जाएगा। तो को, Cauchy Fundamental Theorem का स्टेटमेंट आप देखिएगा क्या है। If f z be analytic function on D, कोई आपका डी है उसके अंदर ये एफ जेड आपका क्या है, एनालिटिक फंक्शन है, एंड एफ डैश जेड आपका क्या है, एग्जिस्ट है, and it's continuous at each point of D, D के प्रत्येक बिंदु पे ये आपका क्या है, कॉन्टिन्यूस है। देन तब integration C f z d z का मान आपका क्या होगा, जीरो होगा। मतलब कि क्या हुआ कि जो आपका एफ जेड जो है वो आपका एनालिटिक होना चाहिए डी में, और साथ में उसका एफ डैश जेड वो आपका एग्जिस्ट और कॉन्टिन्यूस होना चाहिए डी के प्रत्येक बिंदु पे, तब आपका जो आपका एफ जेड होगा उसका मान आपका क्या होगा, जीरो, किसी भी उस इंटीग्रेशन के में सी में। तो जहाँ आपका सी क्या चीज़ है और डी क्या चीज़ है, ये चीज़ आपको बताया गया है। तो डी आपका क्या है, D be a simple connected region, और सी क्या है, C is any close contour content in D, मतलब कि आपका सी जो है वो डी का एक सबसेट मान सकते हो जो कि आपका क्लोज्ड है। ये चीज़ आपने समझ ली। क्लोज्ड में आपका इसका मान आपका क्या होगा, जीरो होगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है स्टेटमेंट, और इसका इसके ऊपर कई सवाल आपके सामने लेके आएंगे। तो इसका प्रूफ जानते हैं, प्रूफ कैसे करेंगे इसका, क्योंकि आपको पता है एफ जेड बराबर आपका होता है u plus I v and z बराबर आपका होता है एक्स प्लस आई वाई, और डी जेड बराबर डी जेड बराबर आपका हो जाएगा d x plus I d y. तो integration C f z d z बराबर आपका क्या हो जाएगा, आपको पता है। तो एफ जेड का मान आपने रख दिया यू प्लस आई वाई और डी जेड का मान आपने रख दिया d x plus I d y. तो आपने ये रखा, इसके अंदर आपने मल्टीप्लाई किया, तो मल्टीप्लाई करने से आपका आ गया u d x plus u i d y और u u v d x plus I square y d y. तो आपको पता है आई स्क्वायर का मान आपका माइनस वन हो जाएगा, जिसके कारण आपने रियल और इमेजनरी पार्ट को आपने अलग अलग कर लिया। तो जैसे ही आप अलग अलग कर दोगे, इसके बाद आप इंटीग्रेशन भी आप अलग अलग अप्लाई कर सकते हो, इंटीग्रेशन सी और इंटीग्रेशन सी, और आपने बाई बार की तरफ आपने आई कॉमन ले लिया। अब आपने ये चीज़ आपने इक्वेशन बना ली है, इसके बाद आपको यूज करनी पड़ेगी ग्रीन थ्योरम, जो आपने बीएससी फर्स्ट ईयर में आपने पढ़ी होगी। तो ग्रीन थ्योरम क्या होती है, यदि integration C आप करते हो तो M d x plus N d y, तो ये आपका सरफेस में आ जाता है, मतलब कि एरिया में आ जाता है। तो del N over del x minus del M over del y into d x into d y. तो ये बात आपको ग्रीन थ्योरम से आपको अच्छी तरीके से पता होगी। तो ग्रीन थ्योरम के कारण तो आपको जो ये integration C U d x minus B d y है, ये आपका हो जाएगा माइनस का d v over d x minus का d u over d y, क्योंकि आपको पता है जो एम है उसकी जगह यहाँ पर यू है, जो एन है उसकी जगह यहाँ पे माइनस का बी है। तो आपका डेल एन है पहले, तो आपका डेल एन डेल we हो जाएगा। ये चीज़ आपने अच्छी तरीके से समझ ली। तो इसी तरीके से आप इस पे अप्लाई करोगे ग्रीन थ्योरम, जिससे आपका हो जाएगा del u over del x minus का del v over del y d x into d y. तो इसके बाद आपको पता है कि कोची रीमान इक्वेशन जो आपने स्टार्टिंग में पढ़ी है, कोची रीमान इक्वेशन क्या होती है, del u over del x बराबर del v over del y, comma लगा के आप लगा सकते हो del v over del x बराबर minus del u over del y. यदि आपकी कोची रीमान इक्वेशन की आपको वीडियो चाहिए तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में। तो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में आपको कोची रीमान इक्वेशन की आपको वीडियो मिल जाएगी, उसको आप अच्छी तरीके से देखिएगा। तो उसके बाद आप इस क्वेश्चन को आप सोल्व करिए, तो भी आपको इतनी चीज़ पता होनी चाहिए कोची रीमान इक्वेशन क्या होती है। इसके बाद आपने क्या किया, आपने जो d del v over del x है जो आपका ये दे रखा है, इसकी जगह आपने del u over del y रखा जो कि निगेटिव है, निगेटिव निगेटिव आपका पॉजिटिव हो जाएगा, और ये आपका माइनस का del u over del y same to same रहा, जिससे ये आपका कैंसिल आउट हो गया। इसके बाद आपने क्या किया, आपने यहाँ पे del u over del x का मान आपने रख दिया del v over del y, तो del y del v over del y से del v over del y आपका कैंसिल आउट हो गया, जिसका मान आपका हो गया जीरो। तो जीरो प्लस जीरो आई हो गया है, तो integration f z d z का मान आपका आ गया जीरो। इस तरीके से आपका ये फंडामेंटल थ्योरम आपकी क्या हो जाती है, प्रूफ। आपको ये प्रूफ करना था integration f f z d z का मान आपका क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। इस तरीके से आपको ये आपकी Cauchy Fundamental Theorem आपकी प्रूफ होती है। ये आपकी एक इंपॉर्टेंट थ्योरम है, आपके पेपर में आ सकती है। इसके बाद आप इसके क्वेश्चन देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर आपका जो सेकंड है उसको आप देखिएगा, verify Cauchy theorem for the function five sine two z if C is the square with vertex at one plus minus i comma minus one plus minus i. तो इसके वर्टेक्स आपको दे रखे हैं किसी स्क्वायर के, तो आपको बताना है five sine two z Cauchy Riemann equation verify करता है या नहीं करता, ये चीज़ को आपको बताना है। तो आप देख सकते हो स्क्वायर आप एक बना सकते हो जिसके वर्टेक्स आपने लिख दिए हैं, तो आपका वन कोमा वन आपने लिख दिया है, और यहाँ पे one comma minus one, minus one comma minus one और माइनस वन कोमा वन, और इसको पॉइंट दे दिया है ए बी सी डी। और इसकी ये भी आपको पता है कि आपको इक्वेशन कैसे बनानी है, एक्स बराबर वन, वाई बराबर माइनस वन पे, एक्स बराबर माइनस वन पे, और ये वाई बराबर वन है। तो ये इक्वेशन भी आपको पता है, जैसे कि हम आपको पहले भी समझा चुके हैं। तो integration f z d z निकालते हैं, इसका मान आपको जीरो सिद्ध करना है, क्योंकि आपको ये वेरीफाई करना है, मतलब कि इसके ऊपर आपको वेरीफाई करना है। तो आपको क्या करना है, integration A B C D आपको दे रखा होगा, किसी स्क्वायर के ऊपर निकालना है, तो इसको आप लिख सकते हो A B plus B C plus C D plus D A, जिसको मतलब कि चार चार पार्टों में इसको डिवाइड कर दिया। इसको कितने पार्टों में डिवाइड कर दिया, चार पार्टों में। इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट दे दिया।
अब आपको equation on A B line आपको लिखानी है एक्स बराबर वन पर, डी एक्स इस पर जीरो हो जाएगा, तो इससे डी जेड का मान आपका आ जाएगा माइनस का सॉरी प्लस का आई इंटू डी वाई, तो जिससे आपका बाई वेरिस करेगा माइनस वन टू लेके प्लस वन। तो आप ए बी देख सकते हो, तो इसमें आप देख सकते हो बाई की लिमिट है माइनस वन से लेके वन, तो इस हिसाब से बाई वेरिस करेगा। इसी प्रकार ऑन बी सी निकालते हैं, ऑन बी सी आपकी कितनी है, बाई बराबर वन है इक्वेशन, तो डी वाई बराबर जीरो हो जाएगा, डी जेड बराबर डी एक्स हो जाएगा, तो x varies to one two लेके माइनस वन। इसमें एक्स कहाँ पे वेरीज कर रहा है, वन से लेके आपका माइनस वन पे आपका वेरीज कर रहा है, देख सकते हो, तो इससे आपका एक्स वेरीज आ जाएगा। इसी प्रकार आप निकाल सकते हो C D line by x बराबर minus one, D x D x बराबर जीरो, डी जेड बराबर I D Y. तो आप देख सकते हो डी जेड बराबर I D Y है, तो इसमें आपका वाई आ गया है, तो वाई आपका आ जाएगा y varies to one to minus one, क्योंकि आप देख सकते हो जो सी डी लाइन है आपकी, जो सी डी लाइन है इसमें आप देख सकते हो वाई का मान वन है, वन से लेके आपका कितना जा रहा है माइनस का वन। इसी प्रकार ऑन डी ए पे निकाल सकते हो, डी ए लाइन पे आपका क्या हो जाएगा, बाई बराबर माइनस वन है, तो बाई बराबर माइनस वन पे डी वाई आपका जीरो हो जाएगा, डी जेड बराबर डी एक्स हो जाएगा, और एक्स वेरिस टू कितना हो जाएगा यहाँ पे माइनस वन टू लेके प्लस वन। आप देख सकते हो यहाँ पे माइनस वन है और यहाँ पे एक्स का मान कितना है प्लस वन है। इस तरीके से आपको लिमिट विमिट सब आपको मिल जाएगी। अब आपको ये सभी इसमें डायरेक्ट आपको अप्लाई करने हैं, तो आप लिख सकते हो माइनस वन टू लेके वन साइन टू जेड, और टू जेड की वैल्यू भी आप पुट कर सकते हो, जेड की वैल्यू भी आपको निकालनी है, जेड बराबर आपका होता है एक्स प्लस आई वाई, तो आपको एक्स की वैल्यू आपको वन पुट करनी है और वाई की वैल्यू आपको जो सेम टू सेम लिखी है उसको लिखे रहने देना है। तो इस तरीके से आपको जेड की वैल्यू भी आपको पुट करनी है, आपको लिमिट भी यहाँ पे पुट करनी है। तो इस तरीके से आपको A B, B C, C, C D और डी ए के ऊपर आपको अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे टू जेड है, यहाँ पे आपका हो जाएगा एक्स प्लस आई वाई के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे एक्स का मान आपका कितना है, यहाँ पे वन है, तो आपको वन रखोगे और टू का अंदर मल्टीप्लाई कर दोगे। इसी प्रकार बी सी लाइन के लिए आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो x plus x plus I y होता है, तो वाई का मान आप वन रख दोगे तो आपका हो जाएगा two x plus two i. इसी प्रकार ये, इसी प्रकार ये हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको आप अच्छी तरीके से कैलकुलेट भी आपको अच्छी तरीके से करना है। उसको आप कैसे करोगे, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे माइनस वन टू वन लिमिट है, और यहाँ पे भी आपकी माइनस वन टू लेके वन लिमिट है, और यहाँ पे आपकी वन से लेके माइनस वन है। तो आप देखिएगा पहले आप डी वाई वालों को देखिएगा, इसको देखिएगा डी वाई वालों को, तो इसकी लिमिट एक्सचेंज कर देंगे, मतलब कि ऊपर वाली लिमिट नीचे आ जाती है, नीचे वाली लिमिट ऊपर हो जाती है, जिससे इनका जो साइन होता है वो आपका निगेटिव का हो जाता है। मतलब कि ये हुआ डी वाई वालों को ले लिया और डी एक्स वालों को आपने सेम टू सेम ले लिया। इसके बाद sine C plus sine C minus sine D आपने फार्मूला लगाया और sine C plus sine D का आपने फार्मूला लगाया। यहाँ पे माइनस है इसलिए भी यहाँ पे भी sine C minus sine D का आपने फार्मूला लगाया, जिससे आपका हो जाएगा cos two i into cos sine two और कोस टू टू यहाँ पे कोस टू है only cos two into sine two minus का टू आई, यहाँ पे कोस टू एक्स है, क्या है यहाँ पे कोस कोस टू एक्स है।
तो कोस टू एक्स का आपका इंटीग्रेशन हो जाएगा sine two x upon two और साइन साइन माइनस का टू आई आपका बाहर आ जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पे टू आई से ही आपका कैंसिल आउट हो जाएगा और इसका आपका इंटीग्रेशन हो जाएगा इसका साइन टू आई का। तो साइन टू आई का आपको कोस टू आई का आपका होता है integration sine two i upon two i हो जाएगा। टू आई से आपका ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा टेन टू आई। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व करोगे, upper limit minus lower limit करोगे, upper limit minus lower limit करोगे। इसके बाद इनको आप सॉल्व करोगे तो आप देख सकते हो ये निगेटिव है, ये आपका पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव से निगेटिव आपका कैंसिल आउट हो गया, इसलिए आप देख सकते हो integration C f z d z का मान आपका कितना आ गया है, जीरो आ गया है। तो आप लिख सकते हो hence verified the Cauchy Riemann equation. तो आप ये कैलकुलेशन आप अच्छी तरीके से करिएगा, खुद आप अपनी कॉपी पेन पे आप सॉल्व करिएगा जिससे आपको अच्छी तरीके से समझ में आए। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी इनको कैसे आपको सॉल्व करना है। जैसे कि आप इसका लेक्चर नंबर फर्स्ट का नाइन्थ क्वेश्चन देखोगे, उस तरीके इसको हमने इसमें शॉर्ट तरीके में आपको समझाने की कोशिश की है। इसी तरीके से आप क्वेश्चन नंबर थ्री आप देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थ्री से भी आपको कुछ आपको अच्छी खासी नॉलेज मिलेगी। ये आपको ओनली नॉलेज वाले क्वेश्चन है जो जिससे आपको ये चेक करना है कोची रीमान Cauchy Fundamental Theorem को आपको कैसे अप्लाई करना है। और ये ये बात भी आप जान लीजिए, कोची जो थ्योरम होती है, जो Cauchy Theorem जो होती है उसी को हम Cauchy Fundamental Theorem कहते हैं। ये चीज़ आपकी स्टार्टिंग में ही लिखी थी, इस चीज़ को आप अच्छी तरीके से जान सकते हो। तो बात करते हैं कोची वो थर्ड क्वेश्चन की। तो थर्ड क्वेश्चन आपको दे रखा है इफ एफ जेड बराबर z square plus five z upon five z plus six upon z minus two, does Cauchy theorem apply when the path integration integration C is a circle of radius three, जिसकी रेडियस थ्री है विद ओरिजिन एज सेंटर, जिसका सेंटर कितना है ओरिजिन है, और जिसका सेंटर क्या है ओरिजिन है, और रेडियस इसकी कितनी है तीन है। और सेकंड क्वेश्चन है when C is a circle of radius one, जिसका रेडियस वन है और ओरिजिन उसका क्या है सेंटर है। तो ये चीज़ है आपको देख सकते हो। आपको सॉल्यूशन आपको क्या करना है, आपको सॉल्यूशन में पहले इसको लिखना है। तो यहाँ पे लिख सकते हो obviously f z is not analytic at z बराबर टू पे। तो आप देख सकते हो यदि हम जेड का मान टू रख देते हैं, क्या रख देते हैं टू, तो ये फंक्शन आपका एनालिटिक नहीं होगा क्योंकि इसका मान आपका इन्फिनिटी हो जाएगा। आपको एनालिटिक फंक्शन हम आपको पढ़ा चुके हैं, आप कॉम्प्लेक्स एनालिसिस वाली प्लेलिस्ट में आप जाके देख सकते हो, इस चीज़ को आप देख सकते हो। तो इसके बाद आपको क्या करना है, आपको लिखना है क्या इक्वेशन जो आपका फर्स्ट पार्ट है उसको कैसे सॉल्व करोगे। तो when the path integration is circle mod z बराबर तीन, द पॉइंट जेड बराबर टू लाई इनसाइड सी। ये जो जेड बराबर तीन के इनसाइड करेगा जेड बराबर टू, जो जेड जेड बराबर तीन का जो सर्कल होगा, तो ये सर्कल जो होगा इसके अंदर जेड माइनस जो जेड बराबर टू होगा वो यहाँ पर होगा। तो इस पॉइंट ये इसके इनसाइड है, इसलिए आप कह सकते हो so f z is not analytic. जो एफ जेड जो होगा वो एनालिटिक नहीं होगा, क्योंकि यदि उस सर्कल के अंदर जेड बराबर टू पॉइंट है तो जेड बराबर टू पॉइंट इसके अंदर रखते हैं तो इसका मान क्या आ जाएगा इन्फिनिटी आ जाएगा, जिससे ये एनालिटिक नहीं रहेगा।
इसलिए within C then Cauchy theorem is not applicable, इसलिए Cauchy Theorem आपकी एप्लीकेबल नहीं रहेगी, अर्थात इसका मान आपकी जीरो के बराबर नहीं आएगा। ये चीज़ थी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की, जो इसका सेकंड पार्ट है। When C is the circle mod z बराबर वन, द पॉइंट जेड बराबर टू लाइज आउटसाइड। अब देख सकते हो जेड बराबर जो वन सर्कल है और जेड बराबर जो टू है वो इसके बाहर है। तो as result f z is analytic, जो आपका एफ जेड होगा वो एनालिटिक होगा विद इन सी। तो hence Cauchy theorem is applicable, जो आपकी Cauchy Theorem है वो आपकी क्या है, एप्लीकेबल है। इसलिए integration C z square plus five z plus six upon z minus two d z का मान आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है integration C f z d z का मान आपका क्या होता है, जीरो। यही आपकी Cauchy Theorem है। अब समझ में आ गया है कि यदि उसके अंदर फंक्शन यदि एनालिटिक नहीं है तो आपका क्या होगा, ये जो उसके अंदर फंक्शन यदि आपका एनालिटिक नहीं है तो आपका उसका मान आपका जीरो नहीं आएगा, उसके इंटीग्रेशन का मान आपका जीरो नहीं आएगा। यदि फंक्शन एनालिटिक होता है उस उसके सर्कल जो आपको आपको सर्कल दे रखा होता है या फिर और अदर आपको कोई भी रीजन दे रखा होता है उसके अंदर यदि वो वो आपका एनालिटिक फंक्शन होता है तो उसका मान आपका क्या होता है, इंटीग्रेशन का मान जीरो होता है। इस चीज़ को समझाना था क्वेश्चन नंबर थ्री के जरिए से। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की। जी आपका लास्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को और आप अच्छी तरीके से समझ सकते हो। तो आपको क्वेश्चन नंबर फोर है, आपको साफ नहीं दिखाई दे रहा तो इसको आप अच्छी तरह देख सकते हो, अब दिखाई दे रहा होगा। क्वेश्चन नंबर फोर जो है आपका verify Cauchy theorem for the function, आपको फंक्शन दे रखा है if C is the circle mod z minus one बराबर टू। तो आपको गिवन आपको दे रखा है एफ जेड बराबर जेड क्यू माइनस का आई जेड स्क्वायर माइनस का फाइव जेड प्लस का टू। तो since f z is a polynomial in Z, जो आपका एफ जेड है वो आपका polynomial Z, it is analytic within C, तो ये एनालिटिक होगा इसके अंदर। तो जब इसके अंदर एनालिटिक होगा तो अब इसके बाद इसका जो सर्कल आपको दे रखा है उस सर्कल को सॉल्व करते हैं। तो जेड माइनस वन बराबर आपका हो जाएगा टू ई की पावर आई थीटा, और आई थीटा जैसे ही इसके वन को इधर भेजेंगे तो आपका हो जाएगा जेड बराबर वन प्लस टू ई की पावर आई थीटा। जो थीटा वेरीज करेगा वो जीरो से लेकर टू पाई के बीच में आपका वेरीज करेगा। तो डी जेड बराबर आपका हो जाएगा टू आई ई की power i theta into d theta. तो आपको जो एफ जेड दे रखा है उसको सोल्व करते हैं तो हम ये चेक करते हैं कि इसका मान जीरो आता है या नहीं आता है। यदि इसका मान जीरो आ जाता है इंटीग्रेशन का मान, तो कह देंगे आपका जो ये क्वेश्चन है वो आपका वेरीफाई हो जाएगा। तो इतनी बात से ही आपको पता चल जाता है यदि एनालिटिक है तो सौ परसेंट ही इसका मान क्या आएगा, जीरो आएगा इंटीग्रेशन का मान। तो इस चीज़ को हमको सिद्ध करना है। तो आपको क्या करना है कि जेड क्यू का मान रखोगे तो जेड क्यू का मान आपका क्या आ जाएगा, तो जेड क्यू का मान आपका यहाँ पे जेड का मान आप निकाल चुके हैं, जेड बराबर आपका है वन प्लस टू ई की पावर आई थीटा, तो इसका होल क्यू हो जाएगा, यहाँ पे होल स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे वन प्लस टू ई की पावर आई थीटा हो जाएगा, और आपने डी जेड की वैल्यू भी आपने पुट कर दी। इसके बाद आप क्या करोगे, इसको होल क्यू खोलोगे इसका होल स्क्वायर खोलोगे, इसके अंदर ये इसका ये जो इसके अंदर मल्टीप्लाई करेंगे और टू आई ई की पावर आई थीटा आपका सेम टू सेम रहा। इसके बाद आपने क्या किया, टू ई की पावर आई थीटा का सब में इसका अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, तो सभी में आपने मल्टीप्लाई किया तो सब में आप देख सकते हो ई की पावर आई थीटा सब में है, ई की पावर आई थीटा सभी में है। यदि ई की पावर आई थीटा सभी में है तो आप देख सकते हो, आपको ये चीज़ आपको पहले से पता होगी, सिंस इंटीग्रेशन जीरो से लेके टू पाई आपको लिमिट दे रखी हो, ई की पावर आई के थीटा हो और थीटा के का मान आपका जीरो के बराबर ना हो तो इसका मान आपका क्या होता है, जीरो होता है। इसको आप सोल्व भी कर सकते हो इंटीग्रेशन को, इसको आप सोल्व करिए, इसका मान आपका क्या आएगा, जीरो आएगा। तो के का मान आपका जीरो के इक्वल ना हो और कुछ भी मान हो तब भी इसका मान आपका क्या आता है, जीरो आता है। तो आप इसको सोल्व करोगे तो इसका मान आपका क्या आएगा, सभी का मान आपका जीरो आ जाएगा। इसीलिए लिख दोगे integration C F Z D Z का मान आपका क्या आ जाएगा, जीरो, जीरो आ जाएगा। तो आप लिख सकते हो hence verified Cauchy theorem for the function F Z and contour C, मतलब कि सी के अंदर ये आपका क्या है, आपका एनालिटिक फंक्शन तो आपने पहले सिद्ध कर दिया था, अब आपको ओनली वेरीफाई करना करानी थी Cauchy Theorem. इस तरीके से Cauchy Theorem आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई। Cauchy Fundamental Theorem ही को हम Cauchy Theorem कहते हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा, और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।